नमस्कार। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जयंती प्रतिवर्ष 14 अप्रैल को हम सभी मनाते हैं। बाबा साहब का संविधान निर्माण में कितना योगदान रहा है, क्या-क्या उन्होंने कार्य किए हैं, आज इसी विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर सुनील मिश्र जी। स्वागत है सर आपका हमारे कार्यक्रम में। आ, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे भीमराव अंबेडकर की के बारे में कुछ बताएं आप।
भारत के संवैधानिक इतिहास में जिन्हें हम संविधान निर्माता के रूप में जानते हैं, जिन्होंने सामाजिक न्याय, सामाजिक समरसता और सामाजिक विकास के विषयों को न केवल राष्ट्रीय आयाम दिया, अपितु उन्हें एक वैश्विक स्तर पर भारत को इतना मजबूत पटल प्रदान किया कि भारत में रहने वाला कमज़ोर वर्ग का या कोई नीचे तबके का भी व्यक्ति अपने सामाजिक अधिकारों की लड़ाई आसानी से लड़ सकता था। ऐसे विषय को स्थापित करने वाले विचारक के रूप में हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को देखते हैं।
डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहेंगे कि संविधान निर्माण में उनका कितना योगदान रहा है?
जैसा कि हम देखते हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात जो संविधान निर्माताओं की एक कमेटी बनी, उस कमेटी में एक प्रारूप समिति बनी थी। प्रारूप समिति का काम था संविधान किस प्रकार डिज़ाइन होगा, ये प्रारूप बनाने वाली समिति का कार्य था, जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो हम स्पष्टतः समझ सकते हैं कि जब प्रारूप के निर्माता ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, तो आज जिस एक बृहद संविधान को हम भारत के संदर्भ में देखते हैं, उसके एक विशिष्ट योगदान देने वाले व्यक्तित्व के रूप में हम इन्हें स्मरित करते हैं।
डॉक्टर साहब, जैस-, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बाबा साहब जाति शब्द के ब-, बहुत विरोधी थे, अस्पृश्यता को लेकर भी वो बहुत ज़्यादा मायने उनकी बातें, बातें हम रखते हैं, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
भारतीय समाज की बात करें, 1932 के पहले तक अगर हम देखें, इसका एक संवैधानिक ढांचा देखें, जब तक इस अस्पृश्यता के विषय को लेकर के कोई एक बड़ी लड़ाई नहीं हुई थी, तब तक वास्तव में हमारे समाज में अस्पृश्यता का जो शब्द था वो आपस में बड़ा ही एक कटु अनुभव देने वाला था। लेकिन अंबेडकर जी के सत्प्रयासों से 1932 में पूना पैक्ट होता है और 1935 में विशेष रूप से जब भारतीय संवैधानिक संशोधन एक अधिनियम आता है, भारत शासन अधिनियम, उसमें अस्पृश्य शब्द को कोट करके यहाँ से सामाजिक न्याय की जो एक लड़ाई थी उसकी शुरुआत अंबेडकर जी द्वारा की जाती है। और सने सने यही जो एक प्रयास था, आज भारत में एक समरसता मूलक समाज की स्थापना के रूप में हम अंबेडकर जी के योगदान को देखते हैं।
वर्तमान युग में उनके विचारों की क्या प्रासंगिकता है?
भारतीय समाज जिस तरीके से आज विश्व को दिशा देने में संलग्न है और अनेकों जातियों और अनेकों वर्गों और अनेकों धर्मों का जो समूह हमारे एक भारत के संस्कृति की विशेषता रही है, अंबेडकर के विचारों को केंद्र में रख करके ही हम वैश्विक स्तर पर भारतीय ध्वज का पताका और मजबूती से फहरा सकते हैं, क्योंकि अंबेडकर ही एक ऐसे विचारक थे जिन्होंने स्वतंत्रता पूर्व ही भारत में समरसता का संकल्प लिया और इसीलिए आगामी 14 अप्रैल को माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी समरसता दिवस के साथ भारत के एक नए शुरुआत की संकल्पना को आगाज करने जा रहे हैं।
डॉक्टर साहब, बाबा साहब शिक्षा को लेकर क्या सोचते थे?
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जब अपने शैक्षिक यात्रा को प्रारंभ किया तो हम देखेंगे कि उसके पूर्व तक भारतीय समाज में जो अस्पृश्य शिक्षा थी उसका स्तर बहुत अच्छा नहीं था, लेकिन उन्होंने अपने नैतिक प्रयासों से, नैतिक संबल से और समाज के वरिष्ठतम व्यक्तियों के उचित सहयोग से अपने शिक्षा के उच्चतम स्तर को प्राप्त किया और साथ ही साथ उस वर्तमान भारतीय समाज को यह संदेश देने का काम किया कि अस्पृश्य समाज से निकला हुआ व्यक्ति भी शिक्षा के उच्चतम स्तर तक जा सकता है। और वहीं से समाज में शिक्षा के प्राप्ति को लेकर के जो विदेश जाने की एक परंपरा थी, जो केवल उच्च वर्ग के व्यक्ति ही जा सकते थे, उस बाधा को भी तोड़ने का काम अंबेडकर जी ने किया। और धीरे-धीरे आप देखेंगे कि जैसे-जैसे भारत में राजनीतिक चेतना का विस्तार हुआ, अंबेडकर जी की वैचारिकी ही रही जिसने भारत में शिक्षा को सर्व समाज हेतु सुलभ कराया। उसके बाद जितने भी हमारे शैक्षिक विकास हुए, चाहे हमारा राधाकृष्णन आयोग रहा हो, चाहे उसके बाद विश्वविद्यालय अनुदान आयोग रहा हो, हर शिक्षा के आयोग में आपने देखा होगा कि समाज के कमजोर वर्गों हेतु विशेष शिक्षा के प्रावधान सरकारों द्वारा किए गए।
महिलाओं के प्रति उनकी क्या सोच रही?
अंबेडकर ने सदैव, अंबेडकर जी ने सदैव इस बात पर बल दिया कि यदि स्त्री शिक्षा का विकास हो, स्त्री सत्ता का विकास हो, तो भारतीय समाज में एक विकास की जो धारा बहेगी वह समतामूलक समाज की स्थापना करने की ओर केंद्रित होगी। तो उन्होंने सदैव नारी शक्ति, नारी शिक्षा पर बल दिया और उसी का परिणाम रहा कि भारतीय समाज में महिलाओं ने भी जन आंदोलन के साथ मिलजुल करके काम किया।
डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतनी अच्छी बातें बताई हमें, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।